मनुष्य को सुखमय जीवन व्यतीत करने के लिए कर्म करने की आवश्यकता पड़ती है। कर्म प्रधान व्यक्ति ही जीवन में वास्तविक सुख का आनंद प्राप्त कर सकता है। अकर्मण्यता मनुष्य को निराश और भाग्यवादी बनाती है। मनुष्य के कर्म अनेक प्रकार के होते हैं। कुछ कर्म तो वह अनिच्छा पूर्वक बाध्यता के साथ करता है, परंतु मनोयोग से किया गया कृत्य ही उसे सच्चा आनंद प्राप्त कराता है। इन समस्त क्रियाओं में अध्ययन सर्वश्रेष्ठ है। अध्ययन प्रिय व्यक्ति स्वयं को सदैव प्रसन्नचित अनुभव करता है। अध्ययन में मनुष्य की अभिरुचि सदैव उसे उत्थान की ओर ले जाती है। अध्ययन की महिमा अनंत है। किसी भी राष्ट्र अथवा देश के नागरिक जितना ही अध्ययन को महत्व देंगे, वह राष्ट्र उतना ही प्रगतिशील होगा। समस्त विकसित देश विकासशील देशों से इसलिए अग्रणी है क्योंकि उन्होंने प्रारंभ से ही अध्ययन को महत्व दिया। शिक्षा का उनका स्तर हमारी तुलना में कहीं अधिक ऊँचा है। अतः राष्ट्र का विकास तभी संभव है जब वह देश में अध्ययन को महत्व देता है। अध्ययन से मनुष्य का चारित्रिक विकास होता है। अपनी भौतिक शिक्षा के अतिरिक्त वह उन नैतिक मूल्यों को भी ग्रहण करता है जो उसमें आत्मबल व आत्मसंयम प्रदान करते हैं। अध्ययन अर्थात पुस्तकों में रुचि रखने वाला व्यक्ति स्वयं को कभी भी एकाकी महसूस नहीं करता। मुसीबत व परीक्षा की घड़ी में पुस्तक ही उसका परम विश्वसनीय मित्र होती है। उसकी सभी समस्याओं का हल उसे उन पुस्तकों के अध्ययन से प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार अध्ययन से प्राप्त आनंद असीमित है। विज्ञान व तकनीकी से संबंधित पुस्तकों का अध्ययन कर वह खगोलीय व धरातल के रहस्यों को उजागर करता है। रहस्यों की जितनी परत खुलती जाती है, मनुष्य उतना ही अधिक हर्षोल्लास व रोमांच का अनुभव करता है। इसी प्रकार साहित्य से संबंधित पुस्तकों के माध्यम से वह मानवीय संवेदनाओं को लिख कर वह उनका अध्ययन कर उन्हें प्रकट कर सकता है। साहित्य में निहित कविताएँ, लेख, नाटक, कहानियाँ व उपन्यास आदि के माध्यम से वह मानव देह की संवेदनाओं को छूता है जो उसे पुलकित करती है। अध्ययन की अभिरुचि से ही मनुष्य कालिदास, मिल्टन व शेक्सपियर जैसे महान लेखकों के महान लेखकों का आनंद उठा सकता है। अध्ययन में रस प्राप्त करने वाला व्यक्ति देश विदेश में होने वाली घटनाओं की जानकारी रखता है। ऐसे व्यक्ति शोषण का शिकार नहीं हो सकते, अर्थात अध्ययन उनकी उन आपदाओं से रक्षा करता है जो प्राय निरक्षर व्यक्तियों को अपनी चपेट में ले लेती है। अच्छी पुस्तकों का अध्ययन सत्संग के तुल्य होता है। सत्संग की भांति अच्छी पुस्तकें मनुष्य को सही राह दिखाती है तथा उसे कुसंगति से बचाती है। मनुष्य में अध्ययन की प्रवृत्ति उसे क्षुद्र मानसिकता से दूर हटाती है। हमारा देश वर्षों से विदेशी आधिपत्य में रहा। इन विदेशी ताकतों के कारण तथा हमारी रूढ़िगत परंपराओं के चलते हमारे देश की नारियाँ शिक्षा हेतु सदैव ही उपेक्षित रही हैं। नारी को उसके शिक्षा के अधिकार से वर्षों तक वंचित रखा गया।
आज वातावरण में काफ़ी परिवर्तन देखने को मिलता है। नारी शिक्षा को हमारी सरकार विशेष प्रोत्साहन दे रही है। अब नारी स्वतंत्र रूप से अध्ययन की ओर अग्रसर हो रही है। इसका सुखद परिणाम हमें स्वतः देखने को मिल रहा है। अध्ययन की शक्ति नारी के हाथ लग जाने से वह विभिन्न क्षेत्रों में पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रही है। देश प्रगति की ओर अग्रसर हो रहा है। इस प्रकार हम देखते हैं कि मनुष्य में अध्ययन की अभिरुचि उसके सर्वांगीण विकास में सहायक है। अध्ययन से मनुष्य में वे सभी तत्व सहज रूप में आ जाते हैं जो उसके चारित्रिक विकास में सहायक होते हैं। अच्छी पुस्तकों का अध्ययन उसे एक सच्चे मित्र की तरह साथ देता है तथा कठिनाइयों व मुसीबत आने पर उसे उन विपत्तियों का सामना करने की शक्ति एवं सामर्थ्य प्रदान करता है। दूसरे शब्दों में अध्ययनशील व्यक्ति स्वयं को सदैव गौरवान्वित महसूस करता है और समाज भी उसे पूर्ण प्रतिष्ठा प्रदान करता है। धन्यवाद। जय हिंद।